नमस्कार। कहा जाता है कि सेहत के लिए हंसना बहुत आवश्यक है, लेकिन हंसने के लिए वैसा माहौल भी तो चाहिए। साहित्य की बात करें तो ये माहौल बनाता है हास्य व्यंग्य कवि। डोगरी साहित्य में हास्य व्यंग्य पे बहुत कम लिखा गया है, लेकिन डोगरी भाषा के बारे में कहा जाता है, मिठड़ी ऐ डोगरें दी बोली ते खंड मिट्ठे लोक डोगरे। अब आप खुद ही अंदाज़ा लगाइए, अगर मीठी जुबान में हास्य और व्यंग्य लिखा जाए तो कमाल का तो होगा ही। जो भी लिखा गया वाकई कमाल का है। कुछ हास्य व्यंग्य कवि अपनी तरफ से व्यक्तिगत प्रयास लगातार कर रहे हैं इस दिशा में। उन्हीं कवि में से एक आज हमारे स्टूडियोज़ में आए हुए हैं। हमने उनको दावत दी है आप सभी के लिए। उनसे आपका परिचय करवाते हैं। Randhir Singh Raipuria ji. Sir, Excelsior studios में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार राजू जी, आपका भी बड़ा स्वागत है, क्योंकि आपने हमें यहाँ बुलाया, और आपके चैनल वालों का भी बड़ा स्वागत है कि जिन्होंने हमें लोगों से रूबरू होने का मौका दिया।
सर, डोगरी साहित्य की जब भी बात की जाती है तो शुरुआती दौर में जो भी साहित्य लिखा गया उसको एक कविता से प्रेरित माना जाता है। चाहे बाद में कहानीकारों ने कहानियाँ लिखी, नाटककारों ने नाटक लिखे, लेकिन दीनू भाई पंत जी की कविता शैह्र पैह्लो पैह्ल गे, उसको आधार माना जाता है। डोगरी साहित्य को चरम सीमा तक पहुंचाने का जो प्रयास रहा है उसमें तो पहली कविता जो इतनी बुलंदियों पे थी वह थी हास्य कविता। लेकिन उसके बाद नाटक तो लिखे गए, सरपंच दीनू भाई जी ने ही लिखा नाटक, उसके बाद लगातार कहानियाँ लिखी गई, कहानियों ने रफ्तार भी पकड़ी। कहीं ना कहीं हास्य व्यंग्य कहीं पीछे छूटा हुआ है, आप क्या समझते हैं?
ऐसी बात नहीं कि हास्य व्यंग पीछे छूटा, लेकिन इतना ज़रूर है कि दीनू भाई पंत जी जब इस कविता को उन्होंने पढ़ा और ये कविता लोगों के घर घर पहुंच गई, मतलब हर एक को छू गई, क्योंकि सभी बड़े मज़े लेते थे इस कविता के। और ख़ासकर हम भी पूरी कविता आज तक हमें उस टाइम की ज़ुबानी याद है, कोई किताब से नहीं हमने पढ़ी, लेकिन आज तक हमें वो शैह्र पैह्लो पैह्ल गे, आज तक मेरे को क्या, कम से कम सभी जो डोग डोगरे प्रेमी थे उनको याद थी कविता, और उन्हीं से प्रेरित होकर हमने भी लिखना शुरू किया। उसके बाद कॉलेज के दिनों में जब हमने पढ़ते थे तो लिखना शुरू किया। हमारे एक प्रोफेसर से कुलदीप सिंह जी जिंद्राहिया जी, वो भी बड़ा अच्छा लिखते थे, हास्य व्यंग्य लिखते थे। उनसे प्रेरित होकर हमने भी लिखना शुरू किया। और पहली कविता जो मैंने लिखी वो अपने ऊपर ही लिखी, क्योंकि मैं पढ़ने के बाद नौकर हो गए और जो मेरे साथी थे उनकी सबकी शादी हो गई, लेकिन मेरी अभी शादी नहीं हुई थी। तो पहली जो कविता थी वो मैंने अपने ऊपर ही लिखी, तो मैं आपको सुनाता भी हूँ।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
वो उस कविता का नाम था विवाह।
जी।
तो विवाह वो ऐसे लिखी मैंने, खोलियां गल्लां में कुसी सनां, खोलियै गल्लां में कुसी सनां, घरा दे निं लैंदे ब्याह् दा नांऽ। खोलियै गल्लां में कुसी सनां, घरा दे निं लैंदे ब्याह् दा नांऽ। निक्के बड्डे ब्होई गे सारे, निक्के बड्डे ब्होई गे सारे, मेरे हानी रेह् निं कुआरे। उं'दै होई दियां जागत कुड़ियां, मेरे टिबड़े दियां बज्झी दियां पुड़ियां। टिबड़ा खोह्लियै कुसी पढ़ां, खोह्लियै गल्लां में कुसी सनां, घरा दे निं लैंदे ब्याह् दा नांऽ। जानियां दिक्खी दिक्खी चुक्कियै चाऽ, जानियां दिक्खी दिक्खी चुक्कियै चाऽ, घोड़ी बी चढ़ने गी मन तरसा, घोड़ी बी चढ़ने गी मन तरसा, सालियां साले अग्गें पिच्छें बठां, पर खोह्लियै गल्लां में कुसी सनां, घरा दे निं लैंदे ब्याह् दा नांऽ। दूर प्हाड़ें दा कोई फेरा ते पा, दूर प्हाड़ें दा कोई फेरा ते पा, मेरी कड़माई दी गल्ल ते ल्हा, लम्मियें भाखें घोड़ियां गाह्, खुशी खुशी अ'ऊं लड्डू पेड़े खलां, पर खोह्लियै गल्लां में कुसी सनां, घरा दे निं लैंदे ब्याह् दा नांऽ। सैह्रा मी लग्गै बड़ा गुहाड़ लब्भै, सैह्रा मी लग्गै बड़ा गुहाड़ लब्भै, अचकन पजामा चूड़ीदार लां, नैन शरमोकले बल्लें बल्लें ल्हां, भाबियें कोला फ्ही सुरमा पोआं, पर खोह्लियै गल्लां में कुसी सनां, घरा दे निं लैंदे ब्याह् दा नांऽ। जोड़ियां दिक्खी दिक्खियै होंदा ऐ दुख, जोड़ियां दिक्खी दिक्खियै होंदा ऐ दुख, साढ़े निं भागें लिखे दा सुख, किन्ने चिर फुलके अ'ऊं आपे पकां, किन्ने चिर मंजा अ'ऊं कल्ला गै डाह्, पर खोह्लियै गल्लां में कुसी सनां, घरा दे निं लैंदे ब्याह् दा नांऽ। मां मेरी भोली ते बड़ी गै चंगी, मां मेरी भोली ते बड़ी गै चंगी, ब्याह् दा नांऽ लैओ ते आखदी ऐ बड़ी तंगी, कि'यां दुहार चुक्की अ'ऊं तुई ब्याह्, खोह्लियै गल्लां में कुसी सनां, खोह्लियै गल्लां में कुसी सनां, घरा दे निं लैंदे ब्याह् दा नांऽ। तुस गै किश सोचो ते करो बचार, तुस गै सोचो ते किश करो बचार, साढ़े लेई कुतै तुप्पो हां थाह्र, मेरे गले च पाओ हां हार, छुड़नियां हत्थ अ'ऊं तुंदियां लां, खोह्लियै गल्लां में कुसी सनां, घरा दे निं लैंदे। एह् कविता जेह्ड़ी मेरी पहली कविता थी। जब मैं पढ़ता था ना तो जो कुंवारे थे मेरे साथी, बड़े खुश होते थे। वो कहते थे, यार हमें भी दो ये कविता, हम भी अपने घर वालों को सुनाएं। तो मैं शादियों में, बरातों में जाता था तो ऐसी कविता जब बोलता था।
लेकिन एक बात है, जब आपने ये कविता लिखी तो आप कुंवारे थे, फिर शादी होगी, घर वालों को भी सुनाई होगी, है ना? तो अब घर वालों का, परिवार का रिस्पांस कैसा था? मतलब आपको सपोर्ट मिली? आमतौर पर जो साहित्यकार हैं, किसी भी भाषा में लिखते हों, उनको ये थोड़ा गिला शिकवा रहता है कि हमें घर से वैसी सपोर्ट नहीं मिल पाती, हम तो बस अपना किसी तरह से टाइम निकालते हैं और साहित्य सृजन करते हैं। आपको भी क्या फिर ये ऐसी कविताएं सुन के घर से पूरी सपोर्ट मिली?
बिल्कुल, मेरे को पूरी सपोर्ट मिलती थी। जब मैंने शादी की, शादी के बाद मैंने उसके बाद अपनी घरवाली पे कविता लिखी मैंने। वो कविता थी मेरी डोगरी की, भामें चंगी ऐ जी, भामें माड़ी ऐ जी, भामें गोरी ऐ जी, भामें काली ऐ जी। भामें चंगी ऐ जी, भामें माड़ी ऐ जी, भामें गोरी ऐ जी, भामें काली ऐ जी। नक्क रखदी ऐ हर बेल्लै चाढ़ियै जी, गल्लां करदी ऐ बाह्मां लुआरियै जी। मेरी लाड़ी ऐ जी, मेरी लाड़ी ऐ जी। ओह् लड़दी ऐ, एह् गल्ल बक्ख ऐ जी। गालां कढदी ऐ मी भाएं लक्ख ऐ जी। कोई कड्ढै हां गाल कि'यां मिगी छोड़दी ऐ ढिड्ड ओह्दा पाड़ियै जी। मेरी लाड़ी ऐ जी, मेरी लाड़ी ऐ जी, भामें चंगी ऐ जी, भामें माड़ी ऐ जी। कदें कदें ओह् रुस्सी जंदी ऐ जी, करी लैंदी ऐ प्योके दी त्यारी ऐ जी, बस इ'यै गल्ल ओह्दी माड़ी ऐ जी। मेरी लाड़ी ऐ जी, मेरी लाड़ी। ये भी मैंने उसी के ऊपर, खासकर मैंने उसी के ऊपर बहुत सी कविताएं लिखी।
नहीं, वो क्या एक पत, एक पत्नी क्या सॉफ्ट टारगेट होती है ऐसी कविताएं लिखने के लिए?
बड़ा अच्छा मिलता। ऐसी बात नहीं थी। मैंने समाज के अंदर जो कुरीतियाँ होती हैं, उन कविता के माध्यम से उनको मैं उजागर करता था, लोगों तक पहुंचाता था।
कविता के माध्यम
जैसे शराब का नशा है, आज तो घर घर आप देख रहे हैं कि दुकानें खुल गई हैं। इसके ऊपर भी मैंने बहुत सी इसके अगेंस्ट भी लिखी हैं और इसके हक में भी लिखी हैं। ये हक में भी लिखी हैं।
शराब के हक में?
लेकिन बात यह है कि जो लोगों को पसंद आती है ना, लोगों की पसंद मैं अपनी पसंद बना लेता हूँ, या अपनी पसंद मैं लोगों की पसंद बना लेता हूँ। और लोगों तक जब मेरी कविता पहुँचती है तो बड़े खुश होते हैं, आनंद लेते हैं। और मेरे को काफ़ी मैसेज आते हैं, टेलीफोन भी आते हैं। आजकल तो चलो मोबाइल चल पड़ा है, हमारे ज़माने में तो यही एक अ, लोगों का खुश रहने का, खुश करने का यही तरीका था। आज तो टीवी आ गया, मोबाइल आ गया, बहुत कुछ आ गया।
लेकिन एक बात है, फिर भी लोग व्यंग्य हो, हास्य हो, उसको ही प्रेफर करते हैं। जब भी कभी मुशायरा होता है आजकल तो बहुत कम होते हैं। पहले जैसे सर ने खुद बोला कि एक ही मंच था अपने मन की भावनाओं को लोगों तक पहुंचाने का, वो था मुशायरा। तो मुशायरा में जब भी मुशायरे होते थे तो हास्य व्यंग्य कवि मुशायरे लूटा करते थे। तब जो लोग <laughs> सीरियस बोला करते थे या तो रोमांटिक बोलते थे, फिर गज़ल, गज़ल भी बहुत मुशायरा लूटने में महारत हासिल रखती थी, लेकिन हास्य व्यंग्य कवि बहुत भारी पड़ते थे बाकी कवियों पे। इनसे ही जानते हैं कि इनके मुशायरे जब भी हुए तो कैसा रिस्पांस था हास्य कवि के प्रति।
हमारा ये रहता है कि हम जब मुशायरा में पढ़ने जाते हैं ना, तो पहले हम देखते हैं कि वहाँ के जो अवाम बैठा हुआ है उनकी क्या सोच है, वो क्या चाहते हैं। अब जब हम जाते थे वहाँ लेडीज़ वगैरह बैठी होती थी, कुछ नौजवान भी होती थी, कुछ वो मतलब अधेड़ टाइप भी होती थी। तो कुछ ऐसे होते थे कि जो शराबी होते हैं, उनके लिए कुछ प्रेरणा देने के लिए हम कविता पढ़ लेते थे। जैसे मेरी कविता थी, चंगी नहीं होंदी शराब मानुआ, क्योंकि जब ऐसी कविता लोगों तक पहुंचती है ना, वो अपने घर वालों को बोलते हैं देखा कितना अच्छा लिखा है, वो समझाते हैं फिर अपने घर वालों को, अपने बच्चों को। तो वो मैं आपको कविता सुनाता हूँ। और ये नहीं कि मैंने शराब के ख़िलाफ़ ही लिखी है, जब देखते हैं कि माहौल उन लोगों का है तो जब उन लोगों की कविता पढ़ो तो वो लोग बड़े खुश हो जाते हैं।
मुशायरा लूटने की ये कला है।
एक तरीका है कि आपने किस तीर से क्या आपने शिकार करना है, उसी हिसाब से हम तीर निकालते हैं, वही तीर छोड़ते हैं जो लोगों को पसंद आता है। तो ये लिखी है, चंगी नहीं होंदी शराब माह्नुआ, जिंदू गी करदी खराब माह्नुआ, चंगी नहीं होंदी शराब माह्नुआ। घरा च कलेश एह् पाई रखदी, लाड़ी इं'दी दिक्खी निं कदें बी हसदी, हर बेल्लै रौंह्दा ई तनाव माह्नुआ, चंगी निं होंदी शराब माह्नुआ। कुसै दी लड़ाई गल्ल पाई लैंदी ऐ, कुसै दी लड़ाई गल्ल पाई लैंदी ऐ, बदो बदी जफ्फी बनाई लैंदी ऐ, जेह्दा नेईं होंदा ऐ जवाब माह्नुआ, चंगी निं होंदी शराब माह्नुआ। शर्म ते झाका भुलाई दिंदी ऐ, शर्म ते झाका भुलाई दिंदी ऐ, मंगने दी आदत पाई दिंदी ऐ, करै कोई किन्ना बी बचाऽ माह्नुआ, चंगी नेईं होंदी शराब माह्नुआ। भाई कन्नै भाई गी लड़ाई दिंदी ऐ, भाई कन्नै भाई गी लड़ाई दिंदी ऐ, हत्थें च बंदूकां फड़ाई दिंदी ऐ, खूना दा करदी, खूना कन्नै भरदी तलाऽ माह्नुआ, चंगी नेईं होंदी शराब माह्नुआ। गलियें च नालियें च एह् सोआलदी, गलियें च नालियें च एह् सोआलदी, थाने ते कचैह्‌रियें च एह् बठालदी, खर्चे दा रौंह्दा निं स्हाब माह्नुआ, चंगी निं होंदी शराब माह्नुआ। छोड़ी दे शराब ते सुखी होई जा, छोड़ी दे शराब ते सुखी होई जा, टब्बरा च बेहियै रुट्टी खुशी कन्नै खा, बनी जा मोतिया गुलाब माह्नुआ, चंगी निं होंदी शराब माह्नुआ। ऐसे ही हम लोगों को जब सुनाते थे ना, जैसा कोई माहौल दिखता था वैसी कविता सुनाओ तो लोग भी बड़े खुश होते, तो हमें भी वाह वाह मिलती थी।
क्या बात है। सर एक चीज़ है, जैसा कि डोगरी साहित्य की अगर बात करें तो इन्हीं मुशायरों के माध्यम से भाषा को प्रमोट भी किया गया। उससे पहले ये भी कहा जाता है कि डोगरे ही डोगरी भाषा में बात करने से झिझकते थे, हिचकिचाते थे, हीन भावना समझते थे, यहाँ तक भी कहा जाता है। लेकिन जब पंडित दीनू भाई पंत जी ने ऐसे ही मुशायरों में अपनी कविताएं मंगू दी छबील हो चाहे, चाहे फिर ये शहर पहलो पहल गए जिसका हमने पहले भी जिक्र किया, या फिर जैसे आप खुद मुशायरों में पार्टिसिपेट करते हैं तो हास्य व्यंग्य की ये कविताएं विशेषकर जब बोलते हैं अपनी मातृभाषा में तो भाषा को प्रचार भी मिलता है, प्रसार भी मिलता है और और भी लोगों को अपनी मातृभाषा में लिखने के लिए प्रेरणा भी मिलती है। आप क्या समझते हैं कि हास्य व्यंग्य की बात करेंगे कि उसके माध्यम से डोगरी भाषा को कहाँ तक प्रमोट किया जा सकता है?
देखो जी, डोगरी भाषा प्रमोट क्या करनी, प्रमोट तो हो गई है, आठवें शेड्यूल में आ गई है। अफसोस हमें ये आता है कि देखिए, पहला नंबर का हमारी जो भाषा है, इतनी मीठी भाषा है, जब हम इसको बोलते हैं ना तो बड़ी जी के बगैर तो भाषा जो हमारी बोली ही नहीं जाती है। जैसे हम अपने माता जी को हम माँ जी बोलते थे, पिताजी को बापू जी आखदे हे, दादा जी को बाजी आखदे हे। अब आप ही अंदाज़ा लगाओ कि जब स्कूल में हम पढ़ते थे तो आजकल मैडम सर हो गया, तो हमारे टाइम में भैन जी बोलते हैं, मैडम को भैन जी बोलते हैं, मास्टर मतलब कितनी इतनी मतलब मीठी बोली थी कि जी के, जी के बगैर हम कुछ नहीं बोलते थे।
भा-, भाषा को भी माँ बोली।
और हमारी भाषा में पता चलता था कि हमारे मासी जी आए हैं, या हमारी मामी जी आई हैं, या मामा जी आए हैं, या हमारे चाचा जी आए हैं, चाचा जी या चाची जी आए हैं, ताया जी आए हैं, ताई जी आए हैं। आजकल कुछ पता ही नहीं चलता है कौन आया जी, अंकल जी आए हैं। अब अंकल से क्या पता चलेगा कि आपको आपके मामा जी आए या ताऊ जी आए या चाचा जी आए, पता ही नहीं चलता है। उसके बाद आंटी आई, आंटी जी नहीं बोलेंगे, आंटी आई है। मम्मा को बोलेंगे मम्मी, डैडी, मतलब जी शब्द ही कट जाता है। हमारी इतनी मीठी बोली है कि हमारा कुछ भी हम बोलेंगे ना तो पूरा जी जी लग के, अ, बात करेंगे, लड़ाई भी करेंगे तो उसमें भी जी आएगा। तो ल-, इससे हमारी भाषा बड़ी प्यारी भाषा है। आप गीत सुनो कितने मीठे हैं, जैसे पहाड़ों से पानी आ रहा है, हवा चल रही है, उसी हिसाब से हमारे गीतों की भी वो लहर वजन बनती है, रवानगी आती है। और ये पता नहीं क्यों, क्या बात है कि हम बोलने से कतराते हैं। इससे हमारे समझते इन्फीरियर कम्प्लेक्स आता है, क्योंकि उस टाइम के जो हमारे बुज़ुर्ग थे, अंग्रेज़ों के टाइम में उन्होंने उनका राज देखा हुआ था, उनकी भाषा के ऊपर असर, तब वो बोलते हैं अंग्रेज़ी जो बोलता है वो एक मतलब हाई सोसाइटी का आदमी माना जाता था। तो डोगरी वाला बेचारा वो समझते भाई ग्राईं है, कोई अनपढ़ है, पढ़ा लिखा भी हो तो उसको अनपढ़ कंसीडर करते थे। लेकिन आज वो दौर नहीं है। आज डोगरी जो है, आप देख रहे होंगे कि जितने भी बाहर के लोग यहाँ Jammu में आए हैं वो डोगरी बोलते हैं, और हमारे डोगरी बोलने वाले हिंदी में बात करते हैं, अंग्रेज़ी में। हम दुकानदारों के पास जाते हैं ना, दुकानदार को बोलते हैं यार ये किन्ने दा है, तो वो हमें हिंदी में जवाब देता है। है वो डोगरा लेकिन बोलता वो हिंदी हो। तो हमारी कई जगह, मेरी तो हर जगह यही कोशिश होती है कि आप भाई डोगरी बोलो, जब वो डोगरी नहीं बोलेगा तो आप उसके साथ हिंदी में बात करो, कम से कम पहले आप डोगरी तो बोलो। कश्मीरी कश्मीरी बोलता है, पंजाबी पंजाबी बोलता है, जहाँ भी जाएगा अपना उसको कोई भी दिखेगा तो वो पंजाबी में बात करेगा, कश्मीरी कश्मीरी में करेगा। अब महाराष्ट्र में जाओ, उद्धव जी जब भाषण करते हैं तो अपना वो मराठी में करते हैं। हमें पता नहीं क्या बात है कि हम डोगरी, पांच हम डोगरे होंगे तो एक कोई और आएगा ना, हम पांचों हिंदी बोलेंगे, अंग्रेजी बोलेंगे, डोगरी नहीं बोलेंगे। हम पांच अपनी बोली को छोड़ देते हैं।
एक बात मैं कहना चाहूँगा, क्योंकि हम दोनों डोगरे हैं, हमें भी डोगरी में बात करनी चाहिए थी, लेकिन क्योंकि हमारे प्रोग्राम का फॉर्मेट ही जो है वो हिंदी का है, इसलिए हम दर्शकों से भी इस बात की माफ़ी भी चाहेंगे कि डोगरे होकर भी हम डोगरी में बात नहीं कर रहे, लेकिन डोगरी भाषा के बारे में ही बात कर रहे हैं, उसके अस्तित्व की बात कर रहे हैं, सांस्कृतिक विरासत की बात कर रहे हैं। सर, बात वहीं पे आ गई, जनमानस तक कैसे ये लोगों को प्रेरित किया जाए कि घर घर में डोगरी पढ़ें।
आने से पहले और यहाँ बैठने से पहले मैंने आपसे यही कहा कि आप हिंदी में करो, मैं डोगरी में करूँगा। लेकिन आपकी थोड़ी मजबूरी भी थी, उस मजबूरी को मैं समझ गया, तो फिर मैंने भी हिंदी में शुरू की।
चलो, डोगरी में आपकी कविताएं भी आ गई।
लेकिन मैंने कहा कि मेरे पास हिंदी में बहुत कुछ लिखा हुआ है, काफ़ी कविताएं लिखी हुई है, लेकिन मैं कविता जो मेरी है वो डोगरी में पढ़ूंगा, क्योंकि मेरा एम जो है डोगरी को घर घर पहुँचे। तो ऐसी बात नहीं है, आप गांव में, किसी गांव में भी चले जाइए, वहाँ डोगरी है। हमारे Jammu में भी ये हमारी डोगरी संस्था कितना अच्छा काम कर रही है। इसी के साथ और भी संस्थाएं हैं जो डोगरी में लगी हुई हैं। हमारे जो प्रोफेसर साहब हैं ललित मगोत्रा जी, इन्होंने डोगरी को कहाँ पहुँचाया है। अब साइबर में किस किस, पता नहीं, हमें तो
डोगरी संस्था की वेबसाइट भी है,
वेबसाइट और बहुत काम उन्होंने किया है। हम उनके बड़े शुक्रगुजार हैं। शशि पठानिया जी हैं, अमेरिका में बैठी हुई थी, वहाँ से बेचारी डोगरी का काम करते थे। मैं किस किस का नाम लूँ। और आजकल तो आप डोगरी के संस्था के सेक्रेटरी हैं और आपने जितना डोगरी को बढ़ावा दिया है, क्योंकि हम रोज़ कोई ना कोई आपका इंटरव्यू या उसके ऊपर, पेपर्स के न्यूज़ के ऊपर रोज़ कोई ना कोई आप, मैं तो कहता हूँ कि डोगरी संस्था को आप एक, क्या कहते हैं उनको, वो मिल गए हैं।
नहीं, ऐसा नहीं सर, क्योंकि अस्तित्व हमारा एज डोगरा तभी तक है जब तक हम अपनी भाषा को, अपनी सांस्कृतिक विरासत को प्राथमिकता नहीं देंगे। बातें तो और भी बहुत हैं सर आपके साथ करने की, और कविताएं सुनने का भी बहुत मन है, लेकिन भविष्य में फिर भी आपसे मुलाकातें होती रहेंगी। हम आपको कष्ट देंगे कि डोगरी के बारे में और चर्चा करने के लिए आपको आमंत्रित करेंगे Excelsior स्टूडियोज़ में। आप आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं इसको कष्ट नहीं समझूंगा, मैं तो समझूंगा कि ये मेरी एक खुशकिस्मती है कि आपने मुझे बुलाया और मैं अपनी कविताएं लोगों तक पहुंचाई है आपके माध्यम से। और मैं ख़ासकर Excelsior वालों का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि जो वक्तन बेवक्तन सभी को बुलाते हैं और सभी का इंटरव्यू करके डोगरी को आप बढ़ावा भी दे रहे हैं और लोगों तक पहुंचा भी रहे हैं। इसी के साथ मैं आपका भी बड़ा बड़ा शुक्रगुजार हूँ। शुक्रिया। और सुनने वालों का भी बड़ा शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया सर।
ठीक होई गेआ जां केह्?
अस्तित्व, भाषा, संस्कृति और विरासत, इस कार्यक्रम के आज के अंक में आपने एक इंटरैक्शन सुनी, बातचीत सुनी Randhir Singh Raipuria जी के साथ। भविष्य में और भी हस्तियों के साथ आपकी मुलाकात करवाते रहेंगे, सांस्कृतिक विरासत के बारे में चर्चा करते रहेंगे। अपने सुझाव देते रहिएगा। कैमरा पर्सन करण सिंह के साथ राजेश्वर सिंह राजू को अब दीजिए इजाज़त। नमस्कार।